कहते हैं बीजेपी का बड़ाई करवे कीजिएगा, लेकिन हाँ
नहीं, हम नीतीश जी को कहाँ कोई मान रहा है जी विरोधी चेहरा बनेंगे?
हाँ
कोई एक भी आदमी घोषणा कर दे, हमारे कई विरोधी चेहरा है बिहार देश में, एक भी आदमी नीतीश जी का नाम लेके कहे जो हम इनको मानते हैं।
हाँ हाँ हाँ
नीतीश जी को कोई मान कहाँ रहे हैं? नीतीश जी तो पूरे देश में हुआ है, कोई पूछा क्या?
हाँ। अभी आप देख रहे थे जो बिहार प्रदेश के मंत्री थे प्रवीण जी ने हम लोगों को ये बताया कि नीतीश जी चाहे लाख कोशिश कर रहे, चाहे कितना भी प्रयत्न कर रहे, या दिन भर आपका धूप में खड़ा हो जाए या गंगा जी में भी 6 महीने तक खड़ा हो जाए, फिर भी बीजेपी आपको उसको शामिल नहीं करेगी। बीजेपी जी एक ऐसी पार्टी है जो अकेले अपने दम पर 2024 का इलेक्शन जीतेगी। एक बात और जानना चाहिए कि ये चिराग जी का आपका क्या कनेक्शन है? बीजेपी, वो हनुमान बोलते हैं, ये राम बोलते हैं, ये क्या है?
चिराग जी हमारे सहयोगी दल के रूप में आए हैं,
हाँ हाँ, तो सहयोगी दल के रूप में आ गए हैं, क्या आने वाले हैं?
आए हैं चूंकि हमारे उपचुनाव में वो काम भी किए हैं।
हाँ, उनके चाचा का पार्टी,
उनके चाचा जी भी पहले से हैं, वो मंत्री भी हैं केंद्र में।
हाँ, तो दोनों मैंने चाचा भतीजा दोनों बीजेपी में आ जाएगा,
हम उन दोनों को सम्मान और दोनों को हम सम्मान करते हैं।
तो दोनों एक साथ मतलब एडजस्ट कर लेंगे,
हाँ, आपस में निश्चित रूप से करेंगे।
फाइनल हो गया।
आपस में चाचा भतीजा का मैटर है, वो तो आपस में जाने, लेकिन हमको लग रहा है कि चाचा भतीजा एडजस्ट आपस में कर लेंगे, ये घर की बात
हाँ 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 हाँ, इसी कारण से इसी कारण से उनको Z+ security मिल गया चिराग जी को।
नहीं, उनकी जरूरत के अनुसार से मिलता है। ऐसा नहीं है कि वो बीजेपी के सहयोगी है तो उनको एनएसजी मिल जाए, ऐसा नहीं होता।
कैसे तो एक एमपी को Z+ security मिलता है।
क्योंकि ये राजनीतिक खानदान के बालक हैं और हो सकता है कहीं कोई बात हो इंटरनल, कोई सीआईडी विजिलेंस मिल गया सिक्योरिटी, तो क्या मुकेश जी हमारे साथ हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देश के एक उभरता हुआ चेहरा है, बिहार को उभरता हुआ चेहरा, उन पर कहीं कोई खतरा ना हो या कोई इंटेलिजेंस का रिपोर्ट हो, सीआईडी का रिपोर्ट हो, तब मिलता है।
हाँ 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 हाँ, यानी इनके ख्याल से चिराग जी और उपेंद्र जी हो सकता है कि बीजेपी में कल के डेट में उम्मीदवार हो सकते हैं या उसके साथ उनको घुल मिल सकते हैं। इनके बातों से ऐसा लग रहा है कि चिराग जी भी और उपेंद्र जी भी बीजेपी के एक समर्थित उम्मीदवार बन सकते हैं। अब हम लोग जानना चाहेंगे कि ये अमित शाह का आगमन कब हो रहा है? अभी कितने बज गए?
अभी 3:45 में यहाँ पहुंच जाएंगे, यहाँ से हम लोग उनको स्वागत करते हुए ले जाएंगे बापू सभागार।
हाँ हाँ, वापस सभागार जाएंगे। हाँ हाँ, उसके बाद
बापू सभागार उनकी स्पीच होगी, स्पीच के बाद वो जाएंगे पटना सिटी गुरुद्वारा में अपना माथा टेकेंगे, हाँ, अब वहाँ उसके बाद प्रस्थान करेंगे दिल्ली के लिए।
हाँ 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 हाँ, उसके बाद दिल्ली।
ये हम लोगों के हिसाब से जरूर
तो हम लोग को तो ये भी सूचना मिला कि जो बापू सभागार में किसानों को संबोधित करेंगे, अलग अलग जो डिस्ट्रिक्ट से किसान आ रहे हैं बाकायदा उनको पर्सनली संबोधित कर रहे हैं।
नहीं तो वहाँ करवे करेंगे, वो तो वहाँ जाइए रहे हैं, वो इसी के लिए जा रहे हैं।
हाँ हाँ
किसान पूरे बिहार के कोने कोने से आए हुए हैं, तो उनको तो संबोधित करेंगे ही।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है। अभी हम लोगों ने जान लिया। अब थोड़ी देर के बाद हम लोग आपको दिखाएंगे बापू सभागार के बाहर का नज़ारा और अंदर का नज़ारा कि अमित शाह जी ने कैसे यहाँ के लोगों को, यहाँ के किसानों को, यहाँ के आपका जो मजदूरों को अपनी बातों से, अपने से प्रभावित किया, प्रलोभन देकर कैसे 2024 के इलेक्शन को प्रभावित करेंगे, ये अब थोड़ी देर के बाद हम आप लोगों को दिखाएंगे। धन्यवाद।
Okay, thank you.